CUET का रिजल्ट आने के बाद में सबको अलग-अलग यूनिवर्सिटी की कट ऑफ जाननी होती है और एडमिशन का प्रोसेस जानना होता है, ठीक है। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि BHU में आपका एडमिशन प्रोसेस है वो कैसे रहेगा और उसमें क्या कट ऑफ जाएगी, क्या आपका सेफ स्कोर होगा। जितने भी जो BHU में कोर्स चलते हैं उनको लेके आज के इस वीडियो में हम सभी अलग अलग कोर्स वाइज कट ऑफ के बारे में डिस्कस करेंगे और एडमिशन कोर्स के बारे में डिस्कस करेंगे। Hello everyone, welcome back on your YouTube channel SCL group of agriculture. So video करते हैं स्टार्ट। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप अभी तक चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर ले। मैं Mahi Chaudhary, student of Banaras Hindu University, ठीक है। आपका ऑनलाइन ऑफलाइन हर टाइम काउंसलिंग में हेल्प, कोई भी प्रकार की कोई दिक्कत हो BHU से रिलेटेड तो आप किसी टाइम हेल्प ले सकते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। अब हम करते हैं वीडियो स्टार्ट कि BHU में टोटल कितने कॉलेज। देखो डिफरेंट टाइप के कॉलेज है, ठीक है। थोड़ा मैं आपको BHU के बारे में बता देता हूँ। वैसे BHU देखो, एफएमसी का मतलब होता है फैकल्टी ऑफ मेन कैंपस, जो आपका बनारस में स्थित है, ठीक है। ये मेन कैंपस के अंदर ही चलता है जहाँ पूरा BHU इस्टेब्लिश्ड है, ठीक है। अब ये है ना दो तीन एमएमवी है, ये एफएमसी के अंदर मतलब मेन कैंपस के अंदर ही बना है। आरजीएससी है, ये आपका मिर्ज़ापुर में है, जो BHU से 70 किलोमीटर दूर है, ठीक है। अब मैं बता दूंगा कि आरजीएससी में आपको कौन-कौन से कोर्स के लिए जाना चाहिए, कौन-कौन सा कोर्स बेटर उनके लिए, ठीक है। डीएवी है, एएमपीजी है, वीकेएम है, वीसीडब्ल्यू है, ये सारे इनके एफिलिएटेड कॉलेज हैं, यानी कि पूरा BHU के रूल्स और रेगुलेशंस को फॉलो करते हैं, उन्हीं के अनुसार चलते हैं, ठीक है। कॉलेज होते हैं वो थोड़ा अलग होता है, लेकिन ये BHU के साइड कैंपस मान सकते हैं, एफएमसी, एमएमवी और आरजीसी। एफएमसी तो मेन वहीं एस्टेब्लिश्ड है जहां आपका फैकल्टी अलग-अलग कोर्स वाइज फैकल्टी होती है, जैसे फैकल्टी ऑफ साइंस का अलग आता है, जिसमें भी आपका जूलॉजी का अलग हो जाएगा, बॉटनी का अलग हो जाएगा, केमिस्ट्री का अलग हो जाएगा, एग्रीकल्चर का अलग हो जाएगा, ठीक है। उसमें मतलब कहने का तात्पर्य ये है कि सभी फैकल्टीज़ है वो अलग-अलग चलती है। आर्ट्स की फैकल्टी अलग चलती है, कॉमर्स की फैकल्टी अलग चलती है, ठीक है, मेडिकल्स की फैकल्टी अलग चलती है, आईटी की, ये सारी अलग-अलग फैकल्टी वाइज होती है जो एफएमसी में होता है, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं कॉलेजों के बारे में। आपने जान लिया आपको कहाँ एडमिशन लेना है, आपने मे बी रजिस्ट्रेशन कर दिया है। कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपका BHU में एडमिशन है वो कैसे होगा, तो मैं बता देता हूँ आपको पहले बेसिक चीज़ें, ठीक है। आपने रजिस्ट्रेशन BHU का कर दिया होगा, BHU का पहले रजिस्ट्रेशन चलना था, ठीक है। लेकिन काफ़ी ऐसे स्टूडेंट हैं जिन्होंने BHU के रजिस्ट्रेशन नहीं किए, काफ़ी अच्छे नंबर आ रहे हैं, वो पीछे रह गए। तो बिल्कुल भी टेंशन मत लेना। BHU के जिस दिन लास्ट डेट थी फॉर्म मतलब रजिस्ट्रेशन की, उस दिन BHU ने बोला था कि रिजल्ट के बाद में हम 5 दिन रीओपन करेंगे फॉर्म, जिसमें आप फॉर्म है वो फिल कर सकते हैं। अब फॉर्म कैसे फिल करना, कब से होगा, आगे क्या प्रोसेस होगा, वो आप बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना। अगला वीडियो उसी पर आएगा जिसमें हम कंप्लीट चर्चा करेंगे। आज के इस वीडियो में हम थोड़ा कट ऑफ के बारे में जान लेते हैं, डिफरेंट टाइप के कोर्स के बारे में, ठीक है। तो कट ऑफ के बारे में देख लेते हैं सबसे पहले।
कट ऑफ हम जानेंगे BSc agriculture, BSc biology, BSc maths, BA social science, BA arts, BCom, BA LLB, सारे कोर्स वाइज अलग अलग कट ऑफ है। आज की इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं। सो सबसे पहले हम बात करते हैं बीएससी बायोलॉजी कट ऑफ के बारे में। तो बीएससी बायोलॉजी का कट ऑफ है वो आप मान सकते हैं कि आपका ओबीसी ईडब्ल्यूएस है तो एफएमसी में 340 के समथिंग और जनरल में 380 के समथिंग। थोड़ा लास्ट ईयर से कम भी इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि इस बार का रूल देखो, बात क्या है कि फिजिक्स और केमिस्ट्री का पेपर रियली में टफ था और फिजिक्स का तो बहुत टफ पेपर था, उसकी वजह से काफ़ी बच्चों के नंबर हैं वो कम आए। इनसे थोड़े बहुत कम नंबर हैं तो भी आपका एडमिशन हो जाएगा, बिल्कुल टेंशन लेने की ज़रूरत है नहीं, ठीक है। और बात करूं मैं एमएमवी में, तो एमएमवी में आपको बता दूं कि एमएमवी में ओनली महिला महाविद्यालय इनका नाम है, तो ओनली गर्ल्स का ही एडमिशन होता है, बॉयज़ का यहाँ एडमिशन नहीं होता है। एफएमसी में बॉयज़ प्लस गर्ल्स दोनों होता है, तो ये चीज़ आपको मैं बता देता हूँ, यहाँ बॉयज़ प्लस गर्ल्स दोनों होते हैं और यहाँ ओनली गर्ल्स होती है, ठीक है। तो ये कट ऑफ आपका 325 से 360, यानी कि ओबीसी और ईडब्ल्यूएस का 325 तक और जनरल का कट ऑफ है वो आपका यहाँ तक जाएगा, ठीक है। उसके बाद में एससी एसटी कैटेगरी 180 से 240 के बीच में, 160 से 200 के बीच में, ये अलग अलग कैटेगरी आपको पता है किस कैटेगरी का रैंक है तो वो कम जाता है, तो जो जहाँ कम लिखा है वो उस कैटेगरी का मान सकते हैं, ठीक है। ये हो गया आपका बीएससी बायो का कट ऑफ। अब आपके माइंड में भाई क्वेश्चन चल रहा है कि बीएससी बायो में ये तो कट ऑफ ठीक है, लेकिन हमारा कितना नंबर है, हम जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, हमारे कितने नंबर होने पर हम सेफ माने जाएंगे। अगर आपके 320 प्लस नंबर आ रहे हैं तो एक बार आप खुद को सेफ मान सकते हैं, लेकिन 330 प्लस में आपका सिलेक्शन 100, 320 में ही हो जाएगा, ठीक है, लेकिन 330 पे आपका 100 प्लस मतलब 100 परसेंटेज हो जाएगा, ठीक है। ये आप सेफ स्कोर मान सकते हैं। S C S T category का आप थोड़ा मतलब जो कट ऑफ में कम किया है उसी से सेफ मान सकते हैं। सेफ स्कोर मैं ओनली जनरल ई मतलब general E W S O B C category का ही बताऊँगा, ठीक है, उसके हिसाब से आप थोड़ा कम करके देख सकते हैं, ओके। अब हम बात करते हैं बीएससी मैथ्स के लिए कट ऑफ। बीएससी मैथ्स के लिए कट ऑफ है वो आपका जनरल का मान सकते हैं 330 तक और ईडब्ल्यूएस ओबीसी का मान सकते हैं 300 तक, ठीक है। एमएमवी की बात करूँ तो दो टू एटी फाइव मान सकते हैं आप ओबीसी ईडब्ल्यूएस का और 315 तक मान सकते हैं आप जनरल का, ठीक है। एससी एसटी कैटेगरी का मान सकते हैं एफएमसी में 180 से 250 तक और इसमें मान सकते हैं आप एमएमवी में 190 से 230 तक, ठीक है। अब माइंड में क्वेश्चन आता है कि भाई क्या सेफ स्कोर हो सकता है, तो आपको मैंने ये भी बताया था कि 300 से 330 के बीच में, ठीक है, तो आप इसका सेफ स्कोर मान सकते हैं मैथ्स के लिए 300 प्लस 300 के समथिंग 280 से 300 तक के आपके नंबर है, तो आप मैथ्स के लिए खुद को सेफ मान सकते हैं, ठीक है। ये चीज़ें हैं आपका बीएससी मैथ्स और बीएससी बायो के लिए। अब बहुत सारे स्टूडेंटों के माइंड में चल रहा BSc AG cut off, BSc AG का कट ऑफ, तो उसके बारे में हम चर्चा करते हैं। बीएससी एजी का एक्सेप्टेड कट ऑफ, ये कट ऑफ है बीएससी एजी का, जिसमें आपका एफएमसी और आरजीसी होता है। एमएमवी में बाकी कहीं जगह बीएससी एजी नहीं चलता है, दो ही जगह चलता है। इसमें आपका 154 सीटों पर एडमिशन होगा, इसमें आपका 50 सीट पर एडमिशन है वो इस बार होने जा रहा है, ठीक है। अब इसका कट ऑफ है वो जनरल का आपका 480 मान सकते हैं, ओबीसी का 460, आरजीएससी में 460 जनरल का, 440 आपका ओबीसी ईडब्ल्यूएस का, एससी एसटी में 360 से 390, आरजीसी में 330 30 370, ठीक है। ज़्यादा कट ऑफ का डिफरेंस नहीं रहता है, लगभग 10-15 नंबर आप मान सकते हैं, ठीक है। और एफ मतलब आरजीएससी में थोड़ा होता है वो फीस है वो आपका तीस हज़ार एक्स्ट्रा लेते हैं, लेकिन कुछ चीज़ों में आपका फ़ायदा भी होता है, वो अभी आपको नहीं पता चलेगा। मैं एक जल्दी वीडियो लेके आऊँगा कि आपको आरजीएससी और मेन कैंपस में डिफरेंस क्या है। वैसे मेन कैंपस में बहुत अच्छी फैसिलिटीज़ हर चीज़ें अवेलेबल हो जाती है, लेकिन स्टडी के वे में देखे और साइलेंट मतलब खुद को प्रिपेयर करके एक अच्छे लेवल में खुद जाना चाहते हैं तो उनके लिए आरजीसी बेस्ट है, क्योंकि वहाँ आपको डिस्टर्ब करने वाला कोई नहीं मिलेगा, ठीक है। देन हम आगे बात करते हैं safe score for BSc agriculture के लिए। तो बीएससी एजी में आपका फोर फिफ्टी प्लस नंबर है तो आप खुद को थोड़ा सेफ मान सकते हैं, फोर फिफ्टी उससे नीचे कट ऑफ नहीं जाएगा, क्योंकि बीएससी एजी में इस बार मतलब एग्रीकल्चर में बच्चों ने बहुत अच्छा स्कोर किया है, लेकिन फिजिक्स केमिस्ट्री में थोड़ा गड़बड़ा है मामला, तो उसके हिसाब से देख सकते हैं। बायो में सब अच्छे ही करते हैं, हमेशा ही अच्छा ही करते हैं, तो उसमें आपको टेंशन लेने की ज़रूरत है नहीं, ठीक है। तो ये हो गया बीएससी एजी का कट ऑफ। अब हम बात कर लेते हैं बीए का कट ऑफ। तो लास्ट ईयर कुछ सीन अलग था, ठीक है, और इस बार का सीन अलग है। अलग ये है कि भाई लास्ट ईयर का पेपर था 350 आपका जीके आता था, ठीक है, 70 क्वेश्चन होता था, 350 का जीके आता था, और आपका मतलब 50% लैंग्वेज का किया जाता, यानी कि लैंग्वेज अगर 200 का होता तो आपको 100 का किया जाता, 50% में किया जाता, तो आपका 450 का पेपर बन जाता था, ठीक है। लेकिन इस बार हुआ क्या कि आपका 50 क्वेश्चन जीके के थे, 50 में 5 से मल्टीप्लाई करोगे 250 नंबर का जीके का क्वेश्चन पेपर था, 100 आप ऐड करोगे तो 350 में से आपके नंबर कैलकुलेट होंगे, 350 में से आपके कितने नंबर आ रहे हैं उसी के बेस पे बीएचयू में मतलब बीए में एडमिशन होगा, ठीक है। अब बीए में एडमिशन के लिए 200 से 250 आप अपना सेफ स्कोर मान सकते हैं, जिन भी स्टूडेंट की फॉर सोशल साइंस के लिए बोल रहा हूँ मैं, ठीक है। अगर 250 के समथिंग आपके नंबर है 250, तो आप खुद को सेफ मान सकते हैं, क्योंकि आपका सिलेक्शन है वो 250 नंबर है, तो आपको सोशल साइंस में बीएचयू मिल जाएगा, ठीक है। देन हम बात करते हैं बीए आर्ट्स के लिए, तो थोड़ा उसमें अलग अलग हो सकता है, मान सकते हैं कि बीए सोशल साइंस में बहुत सारी कॉलेजें मिल जाती है, उनकी वजह से थोड़ा कट ऑफ होता है, वो कम चला जाता है। लेकिन एफएमसी का कट ऑफ है तो वो आपका 300 प्लस निकल जाएगा, ठीक है। एमएमवी का कट ऑफ भी ज़्यादा जाएगा, लेकिन उसमें डीएवी वगैरह ये सारे कॉलेज हो जाते हैं। बीए आर्ट्स में फैकल्टी में आपका एडमिशन होता है, एमएमवी में भी होता है, लेकिन बाकी कॉलेजों में थोड़ा कम सीटें वगैरह होने की वजह से इनका कट ऑफ है वो आपका two forty two to two sixty होता है, यानी कि सोशल साइंस से कट ऑफ लगभग बराबर ही जाता है, लेकिन वैल्यू होते हैं जो लोग सोशल मतलब सोशल साइंस को ज़्यादा देते हैं BA for comparison BA arts से, ठीक है। ये चीज़ें आपकी क्लियर हो गई। अब हम बात करते हैं बीए एलएलबी की कट ऑफ के बारे में। तो बीए एलएलबी मान सकते हैं आप।
साढ़े पाँच सौ का आपका पेपर है, जिनमें से 460 से 480 के बीच में आपके नंबर है, 480 तक मान सकते हैं, तब जाके आपको ये कोर्स मिलेगा। क्योंकि बी एल एल बी में सीटें बहुत कम होती है, बहुत लिमिटेड सीट पे एडमिशन होता है और बहुत पॉपुलर कोर्स होता है, देन आप जानते हैं, ठीक है। तो आपका कट ऑफ भी थोड़ा ज़्यादा जाएगा, डेफिनेटली आपको पता है जो अच्छा कोर्स होता है। बी एस सी ए जी का कट ऑफ ज़्यादा क्यों ज़्यादा है? क्योंकि बी एच यू मतलब बी एच यू का बी एस सी ए जी बहुत पॉपुलर कोर्स माना जाता है और बी एच एग्रीकल्चर एक प्रोफेशनल डिग्री मानी जाती है, ठीक है, वही बी एल एल बी के साथ मान सकते हैं आप, थोड़ा मतलब उनके हट के, ठीक है, तो थोड़ा कट ऑफ है वो ज़्यादा जाएगा, ठीक है। बाकी बीएससी होती है वो तीन साल का होता है और वो आपका ये बी एस सी ए जी चार साल का होता है। उसी प्रकार बी ए तीन साल का होता है, लेकिन बी एल बी में आपका पाँच पाँच साल लगते हैं, तो उसके हिसाब से आप समझ सकते हैं कि कट ऑफ वाइज ज़्यादा जाएगा, ठीक है। अब कट ऑफ फॉर बीकॉम के लिए बात करूँ तो बीकॉम के लिए आपका सेफ स्कोर साढ़े छः सौ में से पाँच सौ प्लस आपके नंबर है, तो आप बीकॉम के लिए खुद को सेफ मान सकते हैं, ठीक है। देन ये चीज़ें आपकी अच्छे से क्लियर हो गई होगी। अगर आपका कोई भी डाउट हो, कोई भी दिक्कत हो, कोई भी क्वेरी हो, तो मैं खुद बी एच यू से बी एस सी एग्रीकल्चर कर रहा हूँ, ठीक है। देन आपका कोई भी डाउट हो तो नीचे Helpline Number दे रखे हैं, ठीक है। More for more information contact by Mahi Chaudhary, B H U nine two one four zero zero five eight nine five, ठीक है। और वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दे रहा हूँ, कोई भी दिक्कत आए, कोई भी क्वेरी हो तो ज़रूर कॉन्टैक्ट करना। मिलते किसी नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए स्वस्थ रहे, मस्त रहे, देखते रहिए SCL Group of Agriculture का YouTube channel. Love you so much, thank you.